सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। जैसा कि आप लोगों को पता ही है, मेरा नाम है सुमन और मैं हूं आपकी हिंदी और योगा टीचर। प्यारे बच्चों, यदि अगर आने वाले भविष्य में आप भी सरकारी टीचर बनना चाहते हैं और बीएड करने का सोच रहे हैं और सोच रहे हैं कि क्यों ना उत्तराखंड की Hemvati Nandan Bahuguna गढ़वाल विश्वविद्यालय से बीएड किया जाए, तो आज का वीडियो होने वाला है आपके लिए, क्योंकि आज के वीडियो में मैं डिटेल में आपको बताऊंगी कि किस तरीके से आप HNB Garhwal university से बीएड कर सकते हैं। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि HNB Garhwal university अपने आप में एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है। तो पहले क्या होता था कि जब भी वहाँ पे बीएड का एंट्रेंस एग्ज़ाम होता था वो केवल स्टेट लेवल पे होता था, लेकिन अब क्या हो रहा है कि 2022 से HNB Garhwal university CUET entrance exam में भाग लेके सारे ऑल इंडिया के बच्चों को मौका देती है और उनको प्रेरित करती है कि आप आइए हमारी यूनिवर्सिटी से, चाहे आपने यूजी कोर्स करना है, पीजी करना है या आपने B.Ed Course में एडमिशन लेना है तो आप वो कर सकते हैं। तो बच्चों, अगर आपका भी कुछ इसी प्रकार का सपना है आने वाले भविष्य में B.Ed Course करने का Hemvati Nandan Bahuguna गढ़वाल विश्वविद्यालय में, तो जुड़े रहिए मेरे साथ इस वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक। इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में समझाऊंगी कि किस तरीके से आपने इस यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लेना है। चाहे आप बीएड प्राइवेट कॉलेज में भी करें तब भी उस कंडीशन में आपको CUET entrance exam को पास करने के बाद, क्वालिफाई करने के बाद और सीयूटी में भाग लेने के बाद ही आपको एडमिशन मिल पाएगा। तो डिटेल में जानेंगे बच्चे कि एलिजिबिलिटी क्या है, एज कितनी है, कितनी फ़ीस है, कितने साल का ये बीएड का कोर्स होगा और किस तरीके से आपने इसमें पार्टिसिपेट करना है। तो जुड़े रहिए मेरे साथ इस वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक। परंतु उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं या पहली बार विजिट कर रहे हैं तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और अगर कंटेंट अच्छा लगे तभी इस चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा, क्योंकि मैं अपने इस चैनल के माध्यम से, जिसका कि नाम है Teaching और Learning Hub, इसमें Teaching और लर्निंग से संबंधित काफ़ी अच्छे इंटरेस्टिंग वीडियो बनाती रहती हूँ। और मैं चाहती हूँ कि आने वाले भविष्य में आप जो भी अगर आपकी Teaching और लर्निंग से संबंधित कोई भी कन्फ्यूजन और डाउट है तो आप मेरे चैनल के माध्यम से क्लियर कर सकते हैं। तो चलिए बच्चों, स्टार्ट करते हैं अपना आज का वीडियो। इस वीडियो को डिटेल में समझाने के लिए मैंने एक पीडीएफ का सहारा लिया है जो कि मैंने HNB Garhwal university की वेबसाइट से ही डाउनलोड किया। तो चलिए बच्चों, समझते हैं बीएड की eligibility HNB Garhwal university CUET entrance exam की।
तो आइए बच्चों, डिटेल में समझ लेते हैं HNB Garhwal university के सीयूटी के द्वारा किस तरीके से आप बीएड में दाखिला ले सकते हैं। तो सबसे पहले तो मैं ये बता दूं कि इसको अच्छे से समझाने के लिए मैंने ये पीडीएफ आपको बिल्कुल सामने दिख रही है, इसी की मदद से मैं आपको इस पूरे प्रोग्राम की जानकारी दूंगी। इसके साथ साथ मैं ये कहना चाहती हूँ कि ये जो पीडीएफ है ये मैंने कहीं से भी इधर उधर से नहीं ली है, ये एक, एक सटीक और ऑथेंटिक जानकारी है जो इस पीडीएफ में है और ये पीडीएफ मैंने ली है HNB Garhwal university की ऑफिशियल वेबसाइट से। तो आप चाहें तो इस पीडीएफ को वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, खुद भी चेक कर सकते हैं। इसके साथ साथ मेरे टेलीग्राम चैनल पे भी ये आपको इसका लिंक मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए बच्चों, स्टार्ट करते हैं, जान लेते हैं बीएड के बारे में। तो सबसे पहले तो बात आपको मैं ये बता दूं कि यदि अगर आपने HNB Garhwal university में बीएड करना है या उनके किसी भी कैंपस में जाके करना है, उनके तीन कैंपस है, श्रीनगर, पौड़ी और टिहरी।
या इसके अतिरिक्त HNB Garhwal university से उत्तराखंड में जो भी प्राइवेट कॉलेजेस है, ठीक है, कहीं पे भी प्राइवेट कॉलेजेस जो कि HNB Garhwal university से एफिलेटेड है, जैसे देहरादून में हो गए, हरिद्वार, ऋषिकेश, कहीं पे भी, तो उन सारी कंडीशन में चाहे आप प्राइवेट कॉलेज में ले, चाहे आप गवर्नमेंट कॉलेज में ले, आपको देना होगा CUET entrance exam. ये है सबसे पहली नंबर वन बात, ठीक है। तो आप मतलब चाहे प्राइवेट के देंगे या गवर्नमेंट के देंगे, आपको CUET exam देना ही देना पड़ेगा। उसके अतिरिक्त आपका कोई दूसरा विकल्प नहीं है यहाँ पे इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने का, ठीक है। ये तो हो गई सबसे इंपॉर्टेंट बात। अब करते हैं कि अगर आपने इसमें एडमिशन लेना है तो आपको क्या करना पड़ेगा। <clears throat> तो अगर आप एंट्रेंस में बैठते हैं, ठीक है, तो उसमें आपका क्या होना चाहिए, तो इसमें लिखा है देखिए एलिजिबिलिटी, पात्रता, ठीक है। A candidate with at least 50% marks either in bachelor's degree or in the master degree in science, social science, humanities, commerce or any other qualification equivalent there, thereto are eligible for admission to the program. वो क्या कह रहे हैं कि जिन भी बच्चों ने अपना ग्रेजुएशन 50% अंकों के साथ किया है, ये बात कर रहे हैं वो जनरल कैटेगरी की, चाहे वो आर्ट्स के बच्चे हो, कॉमर्स के बच्चे हो, साइंस के बच्चे हो या ह्यूमैनिटीज़ के बच्चे हो, उस किसी भी कंडीशन में 50% अंक होने पर, ग्रेजुएशन होने पे आप इस एग्ज़ाम में बैठ सकते हैं, ठीक है। <clears throat> अब यहाँ पे बच्चों के कई बार प्रश्न आते हैं कि मैम मेरा ग्रेजुएशन अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, मेरा फाइनल सेमेस्टर चल रहा है, तो क्या मैं इस एग्ज़ाम को दे सकता हूँ? तो आपका जवाब है जी हाँ, 101% आप इस एग्ज़ाम में बैठ सकते हैं। लेकिन आप वहाँ पे ये नहीं लिखेंगे कि आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट हो गया फॉर्म को भरते समय, आप लिखेंगे कि आप एक एज अ क्वालिफाइंग और अपेयरिंग स्टूडेंट है, ठीक है, यानी कि अभी आप अपेयर कर रहे हैं लेकिन आपने आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट नहीं हुआ। ये है सबसे पॉइंट नंबर वन। दूसरे कंडीशन, <clears throat> बच्चों के प्रश्न होते हैं कि जैसे जिन बच्चों ने ग्रेजुएशन जो होता है वो बीटेक, बीसीए, बीबीए इत्यादि किया है, तो क्या वो बच्चे भी आने वाले भविष्य में बीएड कर सकते हैं, उनके लिए क्या क्राइटेरिया? तो ये जो दूसरा नंबर पॉइंट है ये उन्हीं बच्चों के लिए। देखिए क्या लिखा है इसमें, candidate with at least 55% marks in aggregate in bachelor degree mathematics in engineering और technology and specialization science and mathematics with 55% marks और any other qualification equivalent thereto are eligible, ठीक है। इसके अतिरिक्त वो कह रहे हैं कि जो बच्चे सोच रहे हैं कि बीटेक, बीसीए इत्यादि करने के बाद अगर करना चाहते हैं तो वो बच्चे भी इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, उनके लिए भी है, लेकिन उनकी जो परसेंटेज का क्राइटेरिया होगा वो होगा 55%, जबकि जो आर्ट्स के बच्चे, साइंस के बच्चे, उनके लिए होगा 50%। तो ये यहाँ पे डिफरेंस है, यानी कि दोनों ही कंडीशन में चाहे आपने बीटेक किया है या simple graduation art science commerce किया है, तो तब भी आप इस एग्जाम में बैठ सकते हैं। तो ये है सबसे पहली पात्रता इस एग्जाम में बैठने की। <clears throat> इसके अतिरिक्त जो S C, S T, O B C और फिजिकली चैलेंज बच्चे होते हैं, क्या वो इस एग्जाम में बैठ सकते हैं, और अगर बैठ सकते हैं तो उनके लिए क्या परसेंटेज में कुछ छूट इत्यादि है? तो इसका जवाब है जी हाँ। देखिए उन्होंने लिखा है कि जितने भी रिजर्वेशन कैंडिडेट्स के बच्चे हैं, जो गवर्नमेंट का, सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट का जो रूल है उसके हिसाब से आपको इसमें छूट दी जाएगी। तो सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट का जो बेसिकली जो रूल अभी तक देखा गया है B.Ed एंट्रेंस एग्जाम में, वो ये देते हैं कि पाँच प्रतिशत अंकों की आपको छूट दी जाती है। तो कहने का मतलब ये है कि मान लीजिए अगर जनरल कैटेगरी का होगा वो पचास होगा और अगर आप S T O B C वाले तो फोर्टी फाइव परसेंट भी अगर आपके ग्रेजुएशन में है तो भी आप इस एग्ज़ाम में बैठ सकते हैं, ठीक है। तो ये है सबसे इम्पॉर्टेंट बात आपके इस एग्ज़ाम में बैठने के लिए। अब बात आती है कि भाई इसके जो अगर आपके फॉर्म इत्यादि है वो कब आते हैं। तो देखिए अब ये एग्ज़ाम हो रहा है सीयूटी के थ्रू, तो जो इसका फॉर्म इत्यादि आएंगे ये आते हैं जून जुलाई और मई, जून जुलाई में इसके फॉर्म आते हैं, ठीक है। तो जून जुलाई में इसलिए आते हैं क्योंकि अधिकांश जो ग्रेजुएशन इत्यादि के या जितने भी एकेडमिक एग्जाम्स होते हैं वो मई तक फिनिश होते हैं, तो जून जुलाई में ही इस कोर्सेज के एग्ज़ाम होता है, ठीक है। अब दूसरी बात यह है कि अभी बीएड कितने साल का है, तो देखिए वैसे तो ये कहा गया है कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी में बीएड जो होगा वो अलग-अलग हिसाब से होगा। कुछ जो एमए वाले बच्चे होंगे उनके लिए एक साल का हो सकता है, जो ट्वेल्थ के बाद करेंगे उनके लिए इंटीग्रेटेड होगा, यानी कि चार साल का वो बीए प्लस बीएड कहलाएंगे या बीएससी प्लस बीएड। लेकिन अभी इस साल तो फिलहाल जो बीएड है जो दो हज़ार बाईस में जिन बच्चों ने सीयूटी दिया उनके लिए दो साल का है। अगले साल दो हज़ार तेईस में देखते हैं कि क्या चेंजेस आते हैं, क्या नीति आती है, उसी के हिसाब से कुछ भी कह सकते हैं। लेकिन फिलहाल की ये मान, फिलहाल आप ये मान के चलिए <clears throat> कि जो बीएड है इसके लिए भी आपको आ, दो साल का ही इस कोर्स को मान के चलेंगे, ठीक है। <clears throat> तो ये तो बता दी मैंने आपको सामान्य जानकारी। इसके साथ साथ बच्चों के प्रश्न होते हैं कि एज इत्यादि क्या है। तो देखिए एज जो मिनिमम एज इसमें बताई जाती है वो है ट्वेंटी वन ईयर्स। अगर आप इक्कीस वर्ष आपकी उम्र है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। कुछ कुछ जगह ये भी देखा गया है कि उन्नीस वर्ष के अगर आप हैं तो भी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, बट वो अभी मैं इस कहना मुश्किल होगा, लेकिन कम से कम ये मान के चलिए कि अगर ग्रेजुएशन आप कंप्लीट करते हैं तो इक्कीस वर्ष तक ही कंप्लीट कर पाते हैं। तो इक्कीस इसमें मिनिमम एज आप इसमें दी है और मैक्सिमम एज लिमिट कुछ नहीं दी है, तो ठीक है। तो किसी भी वर्ग के किसी भी एज के आप इसे भर सकते हैं। अब देखिए आप, अब मैं आपको एक यहाँ पे एक बताना चाहती हूँ कि आप एक कोड देख रहे होंगे जो कि P G Q P zero one है। ये कोड क्या है? देखिए बच्चों, जैसा कि मैं, मैंने आपको बताया था कि HNB Garhwal university में अगर आपने कोई भी कोर्स करना है या बीएड करना है तो आपको देना पड़ेगा सीयूईटी। तो सीयूईटी एंट्रेंस एग्जाम में क्या हुआ कि ये जो इन्होंने हर प्रोग्राम के लिए एक कोड अलॉट कर दिया, तो ये जो कोड है ये इसी का कोड है, ठीक है। हो सकता है अगले साल चेंज हो जाए, लेकिन ये जो कोड है ये दो हज़ार बाईस में जिन बच्चों ने सीयूटी बीएड भरा था ये कोड्स उनके लिए, ठीक है। तो ये दे दी मैंने आपको जानकारी। अब बात आती है फीस इत्यादि की। देखिए अगर आप इसको गवर्नमेंट सीट पे निकाल लेते हैं, अगर एग्ज़ाम को आप मेरिट में आ जाते हैं, क्वालिफाई कर लेते हैं अच्छे से मेरिट इत्यादि में, तो तब आपकी जो जो फ़ीस होगी वो आपकी हो हो जाएगी कम से कम पाँच हज़ार पर सेमेस्टर या चार हज़ार, तीन हज़ार, इस तरीके से हर कॉलेज में अपनी अलग अलग होती है। लेकिन अगर आपने प्राइवेट कॉलेजेस में लेना है तो प्राइवेट कॉलेज में हर जगह फ़ीस अपनी अलग अलग है। तो ये आप मान के कल मान के चलिए कि एक लाख के आसपास आपकी बीएड की आपकी फ़ीस होती है। ठीक है बच्चों, तो ये जानकारी दे दी मैंने आपको डिटेल में, फ़ीस की भी, कोर्स की भी और सारी जानकारी। तो उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। इस वीडियो को सुनने के बाद और देखने के बाद भी अगर आपका कोई भी प्रश्न है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, इंस्टाग्राम पे भी और इस वीडियो के में भी कमेंट करके, ठीक है। तो बस बच्चों यही था आज का वीडियो, और वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे मेरे कुछ नए अच्छे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप घर पे रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए, और चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करके जाइएगा। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।